आज की हमारी देश है एक चाइनिस स्टार्टर तो आप इस रेसिपी को एंड तक देखे और प्लीज मेरी चानल को ज़र सब्सक्राइब करेगा तो चलिए अब हम यह रेसिपी शुरू करते हैं मैंने या गोबी को हाफ पीस में कट करा था और अब मैं इसकी जो पत्ते है वो निकाल रही हूँ हमें सिर्फ इसके पत्ते चाहिए इसके अंदर का जो वो हाड कड़क पोशन होता है वो नहीं जाहिए तो इस तरह से आपको सारे जो पत्ते हैं उसे छाटने है और जो यह ऐस मैं एक बॉल में एक चमच मिनेगर एक चमच सोया सॉस मैंने यहां पर डाक सोया सॉस यूज किया है अगर आप लाइट लुज कर रहे हो तो वह आपकी टेस्ट के ओपर आप डिपेंड कर सकते हो मैंने यहां जरा सा चीनी और नमक मिला कर इन सब को अच्छ से मैं मिक्स कर कर देंगे यहां पर मैं नहीं हो आप मैंने लस्न लल मेच और यह जो पता प्यास पता जिस की स्प्रिंग ओनलन की तो मैंने को आपर जो यह फुद्ध मैं नहीं Alfred तो इन सारे चीजों को हमें अच्छे से फ्राइ होने देना है और यह तीन जो इंग्रीडियन्स हमारा है इन ही का ही जादा इसमें फ्लेवर आएगा और इसका बहुत ही इंपोर्टेंट रोल है तो इसे मेक शॉर करिए अप एकदम अच्छे से फ्राइ करें तो यहां देखे अच्छे से फ्राइ हो चुके है अब मैं इसमें पत्तागोवी डाल रही हूँ यह हमें पत्तागोवी ऐसे ही डालना है ठीक है और इसे अच्छे से मिक्स करना है तब तक जब तक सारे जो पत्तागोवी है वो सॉफ्ट ना हो जाए फ्राइ हो कि यह अल्मूस्ट पकना यह देखिये, सारे टते पते जो हैं और अच्छे से सवफ भी हो गए है आब हम हम इसमें जो सॉसे है और डाल देंगे मेरे मिक्स किया हुआ सॉस था ए डाल वह हुए इसमें तो अगर आपको लगता है कि आपके जो प्राइब स्वेवर बाता है Listen आपके टेस्ट के ऊपर है यहां पर बनकर रेडी हो चुका है तो इसका कलर भी बहुत अच्छा आगया है यह सारे पक चुके है अब हम इसे सर्फ कर रहे हैं तो मैं पर सर्विंग बोल में सारा जो है वो पता भी डाल रही हूं और इसे स्प्रिंग ओनियन से मैं गानिश कर रही हूं यह जो डिश है यह स्पेशिली चाइना में बनती है तो आप इस डिश को डेफिनिटल अपने घर पर ट्राय करें बहुत ही एजी है और में चानल को प्लीज लाइक और सब्स्प्स्वाइब करें